हेलो गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आपके सामने एक नया वीडियो लेके आज फिर से मैं उपस्थित हुआ हूं और जैसा कि आप टाइटल देख पा रहे होंगे, टाइटल में लिखा हुआ है SSC CHSL का master strategy हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो master strategy में क्या चीज़ें हैं, क्योंकि आपको जैसा कि मालूम पड़ा होगा कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो और डाला था जिसमें SSC ने अपने जो रिमेनिंग जो CHSL के एग्ज़ाम्स हैं उन एग्ज़ाम्स का क्या कर दिया है, शेड्यूल ओपन कर दिया है। अब वो अपकमिंग एग्ज़ाम्स आपके सामने आने वाले हैं। तो इसीलिए आपको अब अपनी स्ट्रेटजी तैयार करना है, क्योंकि अगस्त में ये एग्ज़ाम है। तो अगस्त आने के लिए अभी अप्रॉक्सीमेट आप मोटा मोटा हिसाब लगाएं तो कम से कम दो महीने का सफ़र बाकी है। तो आपको इसी चीज़ के लिए मैं एक छोटी सी स्ट्रेटजी डिस्कस कर रहा हूं जो आपको सिलेक्शन दिलाने में हेल्प करेगी। तो यार क्या है इसके अंदर, आप ध्यान से ज़रा देखिएगा मेरी स्ट्रेटजी में क्या क्या लेके आया हूं मैं, आपको कैसे अपनी आगे वाली तैयारी को कंप्लीट करना है, राइट। तो देखिएगा इसमें हमें पढ़ना है how to gain marks, number कैसे बढ़ाए जाएं। हो सकता है कई सारे स्टूडेंट होंगे जो काफ़ी दिनों से तैयारी कर रहे होंगे, लेकिन हो सकता है बीच में वो लिंक टूट गई होगी। कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, लिंक को बनाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है यदि आप कहीं ना कहीं तैयारी कर रहे हैं, राइट। उसके बाद how to practice gain more marks, हम कैसे प्रैक्टिस करें जिससे हमारे नंबर बढ़ जाएं, हम कैसे प्रैक्टिस करें जिससे हमारे नंबर और ज़्यादा बढ़ जाएं। अभी भी कुछ ना कुछ नंबर तो आ रहे हैं, लेकिन सर और नंबर बढ़ाने की ज़रूरत है। क्या मिस्टेक है जो हम अभी तक परफॉर्म करते आ रहे हैं जो हमें नहीं करना है, यदि हमने वो मिस्टेक को पकड़ लिया तो हमारा सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारी स्ट्रेटेजी के साथ, क्या स्ट्रेटेजी हमने लगा रखी है। तो ये रहा पहला स्ट्रोक, मास्टर स्ट्रोक आपके सामने रखा गया है। यस, तो आपके मेन की पॉइंट क्या होंगे सर, आपका नॉलेज होगा, उसके बाद हम बोल सकते हैं प्रैक्टिस होगी और टाइम मैनेजमेंट होगा। ये तीन की फैक्टर हैं जो आपको सिलेक्शन आसानी से दिला सकते हैं। यस, नॉलेज, नॉलेज सबसे प्राइमरी टास्क है किसी भी कंपटीशन का, क्योंकि जब तक आपके पास नॉलेज नहीं होगा आप कोई भी कंपटीशन में अपनी हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स नहीं दे सकते। तो हमें क्या-क्या चीज़ों का नॉलेज इकट्ठा करना है, किन चीज़ों की प्रैक्टिस करना है और टाइम को कैसे मैनेज करना है, इसी सब की हम बात करने चल रहे हैं। तो आप तैयार होंगे मेरे साथ और आप जुड़ चुके हैं मेरे साथ, बढ़िया से एंजॉय करते रहें। देखिएगा क्या है पहला स्ट्रोक। तो पहला स्ट्रोक है नॉलेज। नॉलेज में क्या-क्या चीज़ हमें गेन करना है, तो देखिए आपके सामने स्लाइड आ चुकी है और ये रहा सर आपके पास नॉलेज से रिलेटेड कुछ कंटेंट। सबसे पहले तो हमें करना क्या है नॉलेज में, प्रीवियस ईयर रिव्यूज देखना है। आपको जैसा कि पता होगा SSC ने अपना एग्जाम स्टार्ट किया था CHSL का, तीन दिन हुआ है, सत्रह, अठारह और उन्नीस को एग्जाम हुआ था अप्रैल में। तो आपको करना क्या है, इंटरनेट, यस, बहुत बड़ा नेटवर्क आपके पास है, इंटरनेट है, इंटरनेट पे जाइए, उन सारे क्वेश्चंस को डाउनलोड करिए, देखिए कई सारे रिव्यूज डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स में हैं, ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि वो कैसे ढूंढना है, क्योंकि आप इतने टाइम से तैयारी कर रहे हैं तो कंटेंट निकालने की आपकी स्ट्रेटेजी खुद की होना चाहिए, राइट। तो आप जाइए और प्रीवियस ईयर जो भी आपके पास अभी तीन पेपर हुए हैं उसमें क्या पूछा गया उससे आप अपनी स्ट्रेटेजी को बनाइए कि हमारे एग्जाम्स किस तरह से पूछे जाने लग रहे हैं। ओके, सबसे पहला टास्क आपको क्या करना है, ये तीन पेपर को डाउनलोड करना है, राइट। ये तीन दिनों को पेपर को डाउनलोड करना है, एक दिन में तीन, तो तीन का तीन गुना नौ पेपर आपके पास होंगे और नौ पेपर में क्या पूछा गया आप उसका एनालिसिस करेंगे जाकर। सबसे पहला टास्क ध्यान रखिए, एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी बनाने जा रहे हैं हम, साठ दिनों में कितना अच्छे से सिलेक्शन कराया जा सकता है, हो सकता है ये आपको डिसाइड करना है, राइट। देखिएगा अगला, अब देखो यदि मैं चारों सब्जेक्ट की बात करूं तो चार सब्जेक्ट्स में मैथ्स है, रीजनिंग, इंग्लिश, जीए, ये चारों सब्जेक्ट्स में हम कैसे कैसे अपने स्कोर को बढ़ा सकते हैं। तो करिए क्या, सिर्फ हम साठ दिनों की बात कर रहे हैं, ये वो बच्चों का एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी बन सकता है जो कहीं ना कहीं पहले से तैयारी कर रहे हैं। आज पहले दिन से तैयारी करने वाले के लिए ये मेरा वीडियो नहीं है सर, मैं आपको बता दूं सर, आपको उन बच्चों को फोकस करना है, मैं उस बच्चों को फोकस कर रहा हूं जो कहीं ना कहीं पहले से तैयारी कर रहे हैं। ओके, तो देखिए मैथ्स को कैसे हमको आगे बढ़ाना है। मैथ्स में कुछ नहीं करिए, आप क्रिएट शॉर्ट नोट्स, आप शॉर्ट नोट्स बनाइए, जो भी अभी तक आपने पढ़ा है उनके शॉर्ट नोट्स बना लीजिए। परसेंटेज पढ़ा है आपने, परसेंटेज में जो बेसिक क्वेश्चंस आपके पास होते हैं वो आप सभी को आते हैं, लेकिन उसमें वो क्वेश्चंस आप ढूंढिए जो कि हमें दिक्कत करते हैं एग्जाम में परफॉर्म करते समय, तो आप उसका की नोट्स बना लीजिए जिसको हम बार बार रिपीट कर सके, राइट। उसके बाद चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करें। आपने सारा मैथ्स पढ़ रखा है, लेकिन आप उसको क्या करिए, हर एक चैप्टर को उठाइए और उसका ओवरव्यू करना स्टार्ट कर दीजिए। हमारे पास इतना समय नहीं है कि हम उसको डिटेल में जाएं, आप उस चीज़ का ओवरव्यू करिए और डिटेल में जाने की बजाय आप शॉर्ट में उन चीज़ों के की नोट्स बनाते चलिए। उसके बाद स्पेशल टाइप क्वेश्चन, देखिए मैं आपसे बोल रहा हूँ स्पेशल टाइप क्वेश्चन की मतलब ये है कि आपके पास मान लीजिए परसेंटेज में कोई स्पेशल टाइप का क्वेश्चन आ गया, सपोज इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट का कोई क्वेश्चन आ गया, तो हमें उसे कैसे परफॉर्म करना है इसको देखते रहिए, राइट। तो ये छोटी छोटी स्ट्रेटेजी के साथ यदि आप अपनी तैयारी को कर रहे होंगे तो आपको बड़ा मजा आने लग रहा होगा, राइट। और आगे बढ़ते हैं इंग्लिश। यस, मैथ्स अभी खत्म नहीं हुआ, मैथ्स में बहुत सारी चीजें हैं, मैं अपने हिसाब से जो चीजें बता के चल रहा हूँ वो आपको हेल्प करेंगे आपके स्कोर बढ़ाने में। दूसरी बात इंग्लिश, एक इंग्लिश ऐसा फेस है जो हर एक स्टूडेंट की कमी हो सकती है, मैक्सिमम स्टूडेंट्स की कमी हो सकती है, एवरी स्टूडेंट तो नहीं बोल सकता मैं, लेकिन हाँ मैक्सिमम स्टूडेंट्स की कमी जो है वो इंग्लिश हो सकती है, राइट। तो हमें इंग्लिश में करना क्या है, तीन चीजों पे फोकस करना है। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पढ़ लीजिए, लेकिन पढ़ना मैंने बोल दिया, पढ़ थोड़ा लिया। तो आपको करना क्या है, वन वर्ड्स के लिए आपको रिसेंट जो एग्जामिनेशन में आए हैं, आपके बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियोस भी पड़े हुए हैं, पीडीएफ भी पड़े हुए हैं, जो उन चीज़ों को रेक्टिफाई कर रखे, सिंप्लीफाई कर रखे हैं, डिफरेंट डिफरेंट जो पूछे गए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, राइट। आप उनको डाउनलोड करिए या लिख लीजिए, राइट। डेली एक घंटा आधा घंटा आप सिर्फ और सिर्फ अपनी इंग्लिश को तैयार करने में लगा दीजिए, और सिर्फ और सिर्फ आपको वही चीज़ तैयार करना है जो स्टैटिक है, मतलब जिसमें हमें ज़्यादा सोचना नहीं है, टू द फैक्ट है, टू द पॉइंट आपके पास चीज़ें आने लग रही हो। जैसे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन एक वो पॉइंट है जहाँ पे आपके पास दो से तीन नंबर के क्वेश्चन आते हैं, तो आपको एज इट इज देखने को मिलते हैं, आप इसको रट डालिए, रटने वाली चीज़ें हैं ये। उसके बाद इडियम फ्रेसेस की बात करूं तो ये भी आपकी रटने वाली चीज़ें हैं जो आपको खुद पढ़ना है। अगली बात करें सिनोनिम्स एंटोनिम्स इतना जल्दी याद नहीं होता सर, तो आप जितना हो सके रोजाना पाँच से दस वर्ड्स यदि आप लर्न करने की यदि हैबिट बना ले तो आपको कहीं ना कहीं ये चीज़ें मिलने को तैयार हो जाएंगे, राइट। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, आप रीडिंग स्किल्स डेवलप करते रहिए, रीडिंग स्किल्स डेवलप करेंगे तो उससे आपकी इंग्लिश ज़्यादा इंप्रूव होगी। ग्रामर के झंझट में अभी मत पढ़ो सर, उतना समय नहीं है कि आप ग्रामर को उठाएं और डिटेल में पढ़ना चालू कर दें। सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप जो चीज़ें पढ़ चुके हैं उनकी प्रॉपर तैयारी करना स्टार्ट करें। जीए की बात करें, यस जीए, ये जीए ही वो स्कोर है, ये जीए ही वो पार्ट है जो हमारा सिलेक्शन और रिजेक्शन का कारण बनता है, क्योंकि बच्चा ये जितना अच्छा पढ़ के बैठा होगा उसका उतना ज़्यादा मार्क्स गेन हो रहा होगा। तो आपको कोशिश करना है कि इस एग्जामिनेशन में हमें कोशिश करना है कि लास्ट चार महीने के करंट अफेयर को ही पढ़ लें, मत जाएं हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी के ऊपर, जाना है तो स्टैटिक पार्ट पे चले जाएं, कौन कितना बड़ा है कौन कितना छोटा है, इस दुनिया में कौन सबसे पहले आए, ये सारी बातें आप पढ़ सकते हो, बाकी डिटेल में मत जाओ क्योंकि इतना समय नहीं है। मैं आपको पहले बता दूं, एग्जामिनेशन हमें क्रैक करना है तो एक master strategy के साथ हमें काम करना पड़ेगा, राइट। उसके बाद यदि हम बात करें तो स्पेशली अभी आप जिस दौर से गुजर रहे हैं वो है कोविड। आप इस कोविड बीमारी के बारे में बहुत अच्छे से जानते हैं सर, ये कितनी खतरनाक तरीके से फैल रही है, एक वायरस है, राइट। तो हमें इससे रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं उस पर ध्यान देना है। क्या कोई वायरस आपके पास इसका एंटीडोट बनाया गया कि नहीं बनाया गया, कितनी रिसर्च लैब आपके पास तैयार हुई, ये कुछ आंकड़ों के साथ आपको तैयार रहना है क्योंकि इससे आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं पेपर में, राइट। तो ये कुछ क्वेश्चन है जिसपे आपको ध्यान देना है, राइट, आप ध्यान से समझिएगा। उसके बाद यदि हम बात करें तो यार रीजनिंग में ज़्यादा आप टाइम ना लगाएं, क्योंकि रीजनिंग वो सेक्शन है जो हर बच्चे का स्ट्रांग होता है, आपका भी स्ट्रांग है, लेकिन बस आपको कोशिश इतनी करना है कि आप उन चीज़ों में जो प्रीवियस पढ़े हुए हैं या जिसको आपकी कमी है उसको आप दूर करें। सिर्फ चार से पांच क्वेश्चन में हर बच्चे की कमी हो सकती है। ऑड वन आउट हो गया, लॉजिकल रीजनिंग हो गई, सिलॉक्स हो गया, थोड़ा सा इन चैप्टर्स को आप रिवाइज कर लें बस। रीजनिंग पे बहुत ज़्यादा समय नहीं देना, दर में समय देना है तो मैथ्स, जीए, राइट, जिससे आप करंट अफेयर समझ लीजिए। उसके बाद आपको देना है सर इंग्लिश पे। ये तीन चीज़ों पे आपको अपना समय देना है क्योंकि यही आपको मैक्सिमम स्कोर दिलाएगा।
बढ़ते हैं यार, नॉलेज यदि हमने इकट्ठा कर लिया तो इससे कुछ काम नहीं बनता, इसको हमें एग्जीक्यूशन के लिए भी आगे बढ़ाना है। तो ध्यान से देखिएगा अगला क्या, इस प्रैक्टिस पे ध्यान दें। प्रैक्टिस की क्या स्ट्रेटेजी मैंने बनाई है, आप अपनी स्ट्रेटेजी आपके हिसाब से बना सकते हैं, मैं अपने हिसाब से आपको ये स्ट्रेटेजी डिस्कस कर रहा हूं। Yes, download previous year papers सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी है सर सिलेक्शन की। तो प्रीवियस ईयर जो भी आपके पास सीपीओ, सीजीएल, सीएचएसएल या फिर हम बोले एमटीएस में जो भी पेपर आपके पास आए हैं, आप उनको डाउनलोड कर लीजिए। आप उनको डाउनलोड करिए और क्या करिए सर, उसको सिंप्लीफाई करिए कि मैथ्स के किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आए हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कितने आए हैं, रीजनिंग में कौन से क्वेश्चन आने, आने लग रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा। आप इस चीज़ का डिटेल एनालिसिस करिए और सब्जेक्ट वाइज मॉक को ध्यान दीजिए। आपको क्या करना है, जैसे मान लो मैथ्स पढ़ा आज हमने, राइट, एक दिन में सारे सब्जेक्ट मत पढ़ डालो, आप किसी एक सब्जेक्ट को उठाइए, उस सब्जेक्ट के ऊपर काम करना चालू करिए। आज पहले दिन यदि मैथ्स हमने पढ़ा तो उस मैथ्स का डिटेल आप उसका मैथ्स डिटेल आप जो भी तीन चैप्टर चार चैप्टर आपने पढ़े, आप उन चैप्टर के क्विजेस दीजिए। इंटरनेट पे फ्री ढेरों क्विजेस आपके पास अवेलेबल है, आप क्विजेस लगाइए जिससे आपका स्कोर जल्दी इंप्रूव होगा और आपको मालूम पड़ेगी आपकी रियलिटी कि आप कितना वीक किस सेक्शन में होने लग रहे हैं, राइट। तो आपको ये चीजें ध्यान रखना है कि डेली क्विजेस लगाने का काम करना, लेकिन पहले आप सब्जेक्ट वाइज लगाएं। जब सब्जेक्ट वाइज आपकी कंप्लीट हो जाए तो आप टॉपिक वाइज पे भी जाएं कि मान लो आपके पास, आप लोग मान लो आपके पास किसी सब्जेक्ट मैथ्स उठाया, उस मैथ्स में आप मान लो अब किसी टॉपिक की बात करें, मान लो आपने टाइम एंड वर्क उठाया तो टाइम एंड वर्क पे आप कितने क्वेश्चंस लगा सकते हैं, आप दिन भर में लगाइए। तो ये दोनों चीजें आपको ध्यान रखना, पहले टॉपिक में घुसना है, पहले तो एक सब्जेक्ट उठा लीजिए, उसके बाद एक टॉपिक को उठा लीजिए, राइट, और उस पर काम करना चालू कर दीजिए, राइट। उसके बाद आप कम से कम सप्ताह में एक बार, सप्ताह में एक बार फुल लेंथ टेस्ट जरूर लगाइए, क्योंकि आप फुल लेंथ टेस्ट लगाएंगे तो आपको मजा आएगा। अब टाइम मैनेजमेंट की यदि हम बात करें तो टाइम कैसे मैनेज करें, तो अभी मैंने जो प्रीवियस स्लाइड में आपको बताया वो आपको करेगा क्या सर, आपके नॉलेज को चेक करके बताएगा कि हम इतने स्ट्रेटेजी के साथ, नॉलेज के साथ इतना ऊपर बढ़ चुके हैं। अब लेकिन अकेला टेस्ट देने से ही काम नहीं चलेगा, क्योंकि हमारा टेस्ट सिर्फ एक घंटे का है पेपर का, तो हमें एक घंटे में कितना अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं वो देखना है, राइट। तो एक घंटे में आपको कितना परफॉर्म करना है, तो टाइम मैनेजमेंट मस्ट है। तो आप क्या करिए, मॉक लगाइए, राइट, मॉक लगाइए, तीन टेस्ट एक वीक में अब लगाने का प्रयास करिए। अभी मैं बताऊंगा सर ये पूरी टाइमलाइन कैसे फ्रेम करना है, राइट। तो आपको अब क्या करना है, धीरे धीरे अपने मॉक को बढ़ाने का काम करना है। पहले आपने एक मॉक लगाया हफ्ते में, फिर दो लगाना स्टार्ट करो। अब क्या करो, थोड़ी स्ट्रेटेजी बढ़ाओ और धीरे धीरे अपने तीन मॉक पे आ जाइए। उसके बाद आप अपना टाइम एनालिसिस करिए, टेस्ट का एनालिसिस जरूर करिए। ये नहीं कि बस हमने टेस्ट परफॉर्म करके सबमिट कर दिया, कितने मार्क्स आए, चार नंबर, पांच नंबर, दस नंबर, पचास नंबर, कितने भी आ सकते हैं, आपको उसको छोड़ना नहीं है। आप क्या करिए, जो क्वेश्चन आपने बनाया उस पर टाइम कितना लगा इसका एनालिसिस भी करिए।
आपसे जो क्वेश्चन नहीं बना वो पेपर में नहीं बना होगा, लेकिन बाद में हो सकता है आपको बनने लग रहा हो, तो आपको उसका एनालिसिस भी करना है। बात समझ रहे हैं मेरी बात? तो आपको क्वेश्चन को तब तक नहीं छोड़ना जब तक वो इस दुकान में ना बैठ जाए। इस दिमाग में बैठना जरूरी है, इस दुकान के अंदर बैठना जरूरी है, ये ध्यान रखिएगा, राइट। उसके बाद यदि हम बात करें तो टाइम ऑफ ईच क्वेश्चन कितना आप लगाने लग रहे हैं, इसका मैंने वही बोला आपको ये चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि हर क्वेश्चन में आप कितना टाइम लगा रहे हैं, ओके। उसके बाद यदि हम बात करें तो कौन सा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, कौन सा क्वेश्चन स्किप करना है, इसकी जानकारी मस्ट है सर। ये चीज को आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, क्योंकि ये जिस बच्चे ने पता कर लिया कि हमें कौन सा क्वेश्चन में कंफर्टेबल है और कौन सा हमें छोड़ देना है, ऐसा नहीं कि हमें कोई क्वेश्चन ना बने, हर क्वेश्चन बन सकता है, लेकिन टाइम एक पाबंदी है हमारे पास, तो उस टाइम को ध्यान रखते हुए हमें क्वेश्चंस पे काम करना है, ओके। और आगे बढ़ते हैं, देखिएगा अब इस पूरी चीज को हम पूरा सिंक्रोनाइज करते हैं साठ दिनों में। आप पहले बीस दिन सिर्फ नॉलेज पे काम करिए, अलग-अलग रिसोर्सेज उठाइए, अलग-अलग रिसोर्सेज अपना डेटा इकट्ठा करना करिए, स्टार्ट करिए। आप चाहे तो इन्हीं ट्वेंटी डेज में आप धीरे-धीरे अपने टेस्ट को भी परफॉर्म करना चालू कर सकते हैं। यदि नहीं करना कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको बता दूं आगे अगले बीस दिनों में, अगले बीस दिन में नॉलेज इकट्ठे करने के साथ साथ आप प्रैक्टिस को भी ध्यान दीजिए। अगले बीस दिन चैप्टर वाइज लगाइए, राइट, आपके पास सब्जेक्ट वाइज टेस्ट लगाइए, अलग-अलग जो भी आपके पास रिसोर्सेज अवेलेबल हो पा रहे हैं आप उन रिसोर्सेज के हिसाब से अपना टेस्ट परफॉर्म करना चालू कर दीजिए, ओके। उसके बाद यदि हम बात करें फिर अगले पंद्रह दिन की जो स्ट्रेटेजी है उसमें आप सब काम करेंगे। सर नॉलेज धीरे-धीरे आपका इकट्ठा करना कम हो जाएगा तो आप प्रैक्टिस पे थोड़ा सा और इंप्रूवमेंट करेंगे, प्रैक्टिस पे थोड़ा इंप्रूवमेंट और करेंगे, फिर टाइम मैनेजमेंट पे भी काम करना चालू करें। स्टार्टिंग से टाइम मैनेजमेंट मत देखो, बस ये देखो कि हमारे सामने पेपर आया उसको सॉल्व करना है, इस हिसाब से काम करो। फिर आप टाइम मैनेजमेंट पे काम करना चालू करो, ठीक है। फिर आखिरी के पांच दिन सिर्फ और सिर्फ रिवीजन के लिए छोड़ दो, आपको कुछ नया नहीं पढ़ना है, आपको ज्यादा प्रैक्टिस पे ध्यान नहीं देना है, बस जो पढ़ा है उसको पन्ने पलटाना है। लास्ट पांच दिनों में सिर्फ और सिर्फ आपको मौका कुछ नहीं देना, कोई प्रैक्टिस आपको स्पेशली नहीं करना, सिर्फ जो पढ़ा है आपको उसको रिवीजन में कन्वर्ट करना है, क्योंकि रिवीजन मस्ट है यार। क्योंकि पिछले जो आपने दिनों में पढ़ा, पिछले साठ दिन पहले जो चीज पढ़ी है वो एग्जाम वाले दिन कैसे याद रहे, तो उसके लिए रिवीजन ही तो ध्यान रखना पड़ेगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि रिवीजन मस्ट है, रिवीजन के बिना पूरी स्ट्रेटेजी बेकार है, ये ध्यान रखें। तो लास्ट के पांच दिन पूरी मेहनत सिर्फ और सिर्फ आपको झोंक देनी है अपने रिवीजन में। तो ध्यान रखें आपका सिलेक्शन आप पे डिपेंड करता है, मुझ पे नहीं सर। मैं सिर्फ और सिर्फ आपको गाइड कर सकता हूं, लेकिन आपका सिलेक्शन आप खुद लेने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। तो बढ़िया से आप मेरी स्ट्रेटेजी को भी फॉलो कर सकते हैं, या फिर आप अपनी स्ट्रेटेजी खुद भी बनाएं और अपने सिलेक्शन की गारंटी खुद लें, राइट। बस आपको धैर्य बनाना जरूरी है। एक बढ़िया से कवि ने एक शायरी बहुत अच्छी कही है सर, कि लाख दलदल हो पैर जमाए रखिए, हाथ खाली ही सही हाथ उठाए रखिए, हाथ खाली ही सही हाथ उठाए रखिए, एक दिन छलनी में भी रुकेगा पानी, एक दिन छलनी में भी रुकेगा पानी, बर्फ बनने तक, बर्फ बनने तक धैर्य बनाए रखिए। जी हाँ, धैर्य बनाना बहुत ज़रूरी है। ये नहीं कि सर एक दिन में हमारा सिलेक्शन हो जाए, ऐसा कभी नहीं होगा सर। ऐसा होने लगेगा तो हर दुनिया में हर बंदा सिलेक्टेड बैठा होगा। तो आपको धैर्य बनाते हुए अपना काम करना है। तो मेरे इस पर्टिकुलर लाइनों के साथ आपको कुछ motivation मिला होगा, तो आप धैर्य बनाते हुए अपना काम करें, एकदम से भागने की कोशिश ना करें। Thank you so much for joining with us. तो आपको ये बढ़िया से कंटेंट पे काम करते हुए अपने सिलेक्शन को करना है। All the best for your coming exams, hope for the selection and your motivation comes from you also, right. आपके अंदर से आपका motivation आना चाहिए। चलिए, थैंक यू सो मच हमसे जुड़ने के लिए। मिलते हैं आगे की नई वीडियोस के साथ। Thank you so much.